Hello everyone, welcome to my channel chemistry by Pawan sir. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं black body radiation या Hot Body क्या होती है, इसको हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर दें, जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। इस चैनल पर बीएससी एमएससी chemistry के वीडियो नोट्स पीडीएफ आपको फ्री में अवेलेबल कराए जाते हैं। तो दोस्तों, आप यहां से बीएससी एमएससी chemistry की नोट्स पीडीएफ आप फ्री में ले सकते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। Black body radiation, जैसा कि नाम से ही black body radiation आप जानते हैं, according to concept which absorb all radiation falling on it at any temperature at any incident angle, only ideal concept which absorb all radiation। ऐसा ऑब्जेक्ट आपका जो क्या हो, ऑल radiation को एब्जॉर्ब कर ले, फॉलिंग ऑन इट मतलब उसके ऊपर पड़ने वाला सभी radiation को एब्जॉर्ब कर ले, एनी टेम्परेचर व किसी भी टेम्परेचर का हो, एनी इंसिडेंट एंगल किसी भी एंगल से हो, तो उसे हम क्या कहेंगे, black body कहेंगे। और रियल में कोई black body नहीं होती है, केवल एक क्या है, आइडियल कॉन्सेप्ट है। यूनिवर्स में कोई ऐसी black body नहीं है जो कि हंड्रेड परसेंट एब्जॉर्बर हो, radiation का एब्जॉर्प्शन करे। और आप डेफिनेशन दे सकते हैं, which absorb all radiation in incident on it, मतलब ऐसी बॉडी जो ऑल radiation को एब्जॉर्ब कर ले, उसके ऊपर इंसिडेंट होने वाली, उसे are known as black body, उसे भी आप black body बोल सकते हैं। यहाँ देखेंगे according to wave theory, wave theory के अकॉर्डिंग क्या होता है, the energy of the electromagnetic radiation is directly proportional to the intensity and independent of its frequency and wavelength. मतलब वेव थ्योरी क्या कहती है आपकी कि एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक radiation जो होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक radiation जो एनर्जी होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है टू इंटेंसिटी, उसके किसके इंटेंसिटी के, एंड इंडिपेंडेंट होती है इट्स फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ, उसके वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी क्या करती है, डिपेंड नहीं करती है। फिर आगे हम लोग देखते हैं कि यहाँ से अगर इस पर डिपेंड नहीं करती है फिर आगे क्या होता है। देखिए, the radiative emitted radio emitted emitted by the body.
being heated, अगर उस बॉडी को आप लोग क्या कर रहे हैं, हीट कर दे रहे हैं, हीट दे रहे हैं, शुड हैव सेम कलर, तो हमें क्या देना चाहिए, वहाँ से सेम कलर मिलना चाहिए। Wavelength और फ्रीक्वेंसी बट नॉट, और सेम वेवलेंथ और सेम फ्रीक्वेंसी की मिलनी चाहिए। मतलब कोई भी Hot Body जो ऑल कलर को क्या की है, एब्जॉर्ब की, रेडियो मैग्नेटिक radiation को एब्जॉर्ब की है, अगर उसे हम क्या करें, उसकी एनर्जी को इमिट करने के लिए अगर बॉडी को हम हीट करते हैं शुड बी, तो सेम कलर क्या, सेम कलर का radiation देना चाहिए। वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी भी क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। बट इट इज नॉट हैपेंस, लेकिन ऐसा नहीं होता है। So the wave theory fail to explain the black body radiation. यहीं पर क्या होती है, black body radiation, जो वेव थ्योरी होती है वो black body radiation को एक्सप्लेन करने में फेल हो जाती है, क्योंकि इससे पहले हम लोग देख चुके हैं कि वेव जो radiation होता है, जो लाइट होती है, उसके पास वेव नेचर होता है। उसमें हम लोग इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन, पोलराइजेशन देख चुके थे। लेकिन पार्टिकल के पास जब यहाँ ये थ्योरी फेल हो जाती है तो लोग देखते हैं पार्टिकल के पास कहीं ना कहीं, अरे वेव के पास कहीं ना कहीं पार्टिकल नेचर भी होता है। तो black body आगे हम लोग देखेंगे कि सिद्ध करता है कि वेव के पास जो होता है वो पार्टिकल नेचर भी होता है। आगे देखते हैं हम लोग एग्जाम्पल से समझते हैं। दिखाया गया है कि अलग-अलग वेवलेंथ का ये कोई आपका क्या है, ऑब्जर्वर है, कोई भी मैटर जो क्या करता है अलग अलग वेवलेंथ की radiation को एब्जॉर्ब कर रहा है। तो इसके पास तीन कंडीशन होती है, या तो ये क्या करे उसको एब्जॉर्ब कर दे, दूसरी कंडीशन होती है उसे क्या कर दे, रिफ्लेक्ट कर दे, और तीसरी कंडीशन होती है तो उसको ट्रांसमिट कर दे। एब्जॉर्ब करने का मतलब उस एनर्जी को जो radiation आ रहा है उसे एब्जॉर्ब कर ले, और दूसरी बात उसे रिफ्लेक्ट कर दे, मतलब यहाँ से जो आ रहा है वो रिफ्लेक्शन हो जाए, और रिफ्लेक्शन से ही हम कलर को डिफाइन करते हैं। और तीसरी बात ट्रांसमिट हो जाए, मतलब उसके अंदर से लाइट पूरी पूरी पास हो जाए, तो उसे हम बोलते हैं ट्रांसमिटेड, ट्रांसमिट। तो रिफ्लेक्टेड से ही हम क्या करते हैं, कलर को डिफाइन करते हैं। तो आइए आपको हम यहाँ एग्जाम्पल के माध्यम से समझाने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए कोई आयरन मेटल है, इसको हम जब एनर्जी देते हैं, हीट देते हैं, आप लोगों ने भी देखा जब थोड़े से एनर्जी देते हैं तो सबसे पहले क्या होता है, रेड कलर आता है। इसमें क्या आता है, रेड कलर। तो मान लीजिए 900 केल्विन टेम्परेचर पे इस क्या देता है, रेड कलर देता है। और यहाँ से जो हीट इमिट होती है एनर्जी, उसे हम क्या बोलेंगे, एनर्जी बोलेंगे। ये दिखाया गया एनर्जी है। फिर जैसे हम क्या करते हैं, हीट को और बढ़ाते हैं, थर्ट-, थर्टीन केल्विन पर देखिए, 1300 केल्विन पर देखिए क्या होता है, हीट बढ़ाते हैं तो थोड़ा येलो कलर का आपको दिखने लगता है, येलो कलर का दिखता है, तो यहाँ से एनर्जी रिलीज होती है। और जैसे हम टेम्परेचर और बढ़ाते हैं 1600 केल्विन पे, तो देखते हैं ब्लू कलर का हो जाता है। इससे ये सिद्ध होता है कि अलग-अलग टेम्परेचर पे अगर आपको अलग-अलग कलर मिल रहा है, मतलब यहाँ जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक radiation जो एब्जॉर्ब हुआ था तो कहीं ना कहीं उसका वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी क्या रही होगी, सेम हो रही होगी। तो क्या करें, सेम कलर दिखाना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है। वो हीट क्या देने पर क्या होता है, कलर चेंज होता है। तो इसका मतलब ये यहाँ सिद्ध होता है कि जो पार्ट, जो आपका radiation है, लाइट है, इसके पास कहीं ना कहीं पार्टिकल नेचर भी मौजूद है। यहाँ से क्या है, पार्टिकल नेचर भी मौजूद है, क्योंकि यहाँ प्रोटॉन के रूप में जो निकल रहा है वो क्या हो रहा है, कलर बदल रहा है और सबका वेवलेंथ फ्रीक्वेंसी क्या हो जा रहा है, अलग अलग हो जा रहा है। तो यहाँ सिद्ध होता है कि इसके पास क्या होता है, लाइट के पास पार्टिकल नेचर भी होता है। यहाँ से हम देखो ग्राफ के माध्यम से आपको समझाएं। देखिए यहाँ ग्राफ के माध्यम से समझाया गया है कि increase the temperature energy of radiation increase. जैसे जैसे आप टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं वहाँ से एनर्जी ऑफ radiation क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। और दूसरी बात यहाँ से पता चल रही है कि increase the temperature wavelength of radiation decrease. Wavelength क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है। तो ग्राफ देखिए एनर्जी और वेवलेंथ में अगर हम ग्राफ खींचते हैं तो यहाँ से देखिए आप, यहाँ से सबसे पहले आपने क्या देखा था, रेड कलर देखा था। तो रेड कलर कब दिखा था, रेड कलर कब दिखेगा, मान लिया आपने हीट किया उस समय रेड कलर की इंटेंसिटी क्या थी, सबसे ज्यादा थी। तो आपके आंख से क्या दिखा था, रेड कलर। अब रेड कलर का ग्राफ देखिए यहाँ से यहाँ जा रहा है और इसके बीच की दूरी क्या कहते हैं, वेव लेंथ कहते हैं। वेव लेंथ यहाँ इतना है। यहाँ से देखिए रेड कलर की इंटेंसिटी, तो पहले आपको रेड कलर दिखा, आपने हीट और बढ़ाया तो इसकी इंटेंसिटी क्या होगी, कम हो गई। इसकी अपेक्षा क्या आ गई, वहां पर येलो कलर की इंटेंसिटी ज्यादा हो गई, तो वहां पे आपको येलो कलर दिखा, इसकी इंटेंसिटी देखिए बढ़ गई, वेवलेंथ क्या हो गया, घट गया। वेवलेंथ क्या हो गया, घट गया। यहाँ देखिए वेवलेंथ यहाँ, यहाँ वेवलेंथ क्या हो गया, घट गया। जैसे आपने और हीट दिया, ब्लू कलर आया, यहाँ पर क्या हुआ, इंटेंसिटी अब ब्लू कलर की ज्यादा हो गई, तो आपको ब्लू कलर दिखने लगा। तो यहाँ से आपने क्या किया, इसका ग्राफ खींचा तो क्या हो गया, यहाँ से आपको लैम्डा मैक्स मिलेगा, हाई इंटेंसिटी, सबसे हाई इंटेंसिटी किसका है, ब्लू कलर का, तो ब्लू कलर का। इसका देखिए वेवलेंथ क्या हो गया, और कम होगा, क्योंकि इधर ऊपर जाने पे एनर्जी क्या कर रही है आपकी, इंक्रीज कर रही है, या कह सकते हैं इंटेंसिटी आपकी जो है वो इंक्रीज कर रही है। तो ये आपका ग्राफ है, यहाँ सबसे मैक्स लैम्डा मैक्स किसका है, ब्लू कलर का, तो ब्लू कलर की एनर्जी जो होगी सबसे ज्यादा होगी। आगे देखते हैं हम लोग, assuming that electromagnetic radiation also है पार्टिकल नेचर। यहाँ से एज्यूम किया गया है कि कहीं ना कहीं अगर वेव थ्योरी फेल हो रही है तो वहाँ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक radiation के पास क्या है, पार्टिकल नेचर भी मौजूद है। Max Planck give a theory called the Planck quantum theory. Max Planck ने इस थ्योरी को दिया था, इसलिए क्या कहते हैं Planck quantum theory to explain the black body. तब फिर black body को मैक्स प्लैंक क्वांटम की थ्योरी से क्या किया गया, एक्सप्लेन किया गया। क्योंकि मैक्स प्लैंक क्वांटम थ्योरी जो लोग नहीं देखे हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाकर देख सकते हैं। क्योंकि उन्होंने कहा था कि जो radiation आती है वो क्या आती है, पैकेट या बंडलों में आती है और सबकी अपनी अपनी अलग अलग एनर्जी होती है।
जो इंटीजर मल्टीपल होती है। जैसे पहले की क्वांटा की एच एच न्यू है तो दूसरे की टू एच न्यू होगा, थ्री एच न्यू होगा, इस तरह से होता है। तो क्वांटम थ्योरी में आपको डिटेल में बताया गया है। अगर आप black body के केस में एग्जाम्पल लें तो कार्बन ब्लैक जो होता है वो black body का एग्जाम्पल हो सकता है आपके। जैसे मान लीजिए black body में होता क्या है, मान लीजिए यहाँ एक हेलो स्फीयर लिया गया है, वो भी मेटल का लिया गया है और उसके अंदर से ब्लैक कोटिंग की गई है। ब्लैक कोटिंग करने के बाद इसमें एक इंसिडेंट रेज डाली जाती है, तो इसमें क्या होता है, इसका 99% क्या हो जाता है, एब्जॉर्प्शन हो जाता है। ऐसी बॉडी जिसके ऊपर इंसिडेंट पड़ने वाले 99% या 100% क्या हो जाए, एब्जॉर्प्शन हो जाए, तो ऐसी बॉडी को हम क्या बोलते हैं, black body बोलते हैं। और उसमें एक नैरो छिद्र होता है, बहुत ही स्मॉल छिद्र होता है, जिससे क्या किया जाता है, इंसिडेंट को पास किया जाता है और इसमें टकरा टकरा के एब्जॉर्बेशन अब्जॉर्प्शन इसका होता रहता है। तो black body का आपका एग्जाम्पल हो गया। बहुत ही अच्छे ढंग से आपको समझाया गया। यहाँ से आप अच्छे से नोट्स अपना प्रिपेयर कर सकते हैं और समझ भी सकते हैं। और दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल पर बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you watching for this video.